दोस्तों हमने तो हमेंसा से यहीं सुना है कि मचली जल की रानी है और जीवन उसका पानी है पर अगर मैं आपको एक ऐसी मचली के बारे में बताओ जो ना सिर्फ पानी के बाहर जिन्दा रह सकती है बलकि पेड़ पर भी चर सकती है तो आप क्या कहेंगे क्लाइमिंग पर्च नाम की मचली के एक प्रजाती है जो ऐसा करने की काबिलियत रखती है यह मचली अपने पेट में लगे काटों की मदद से अपने बॉडी को होल्ड करती है और अपने पूच और पंक की मदद से अपने आपको आगे धकिलती है इन मचली के पास और्गिन होता है जो इन्हें डिरेक्टली एट्मोस्फेर से अक्सिजन लेने में मदद करती है। ये मचली जाहतर साउथ इसिया, स्रिलंका और इस्ट चाइना जैसे जगहों पर पाये जाता है। इस मचली का साइंटिफिक नाम अनाबास टेस्टू डेनियस है। क्याइस कि आप इसके बारे में पहले से जानते थे हमें कॉमेंट पर जरूर बताएं। और ऐसे और इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए लाइक और सब्सक्राइब मिलते हैं अगली वीडियो में।